हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? I hope सभी अच्छे होंगे। मैं बीजू स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Fantasy Jaguars में आप सभी भाइयों का। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आईपीएल 2023 के फर्स्ट मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा चेन्नई सुपर किंग्स और गुजरात टाइटंस के बीच में। लास्ट ईयर आप लोगों को पता हो तो मैंने आप लोगों को ये अपना फाइनलिस्ट विनर बताया था कि गुजरात टाइटंस फाइनल जीतेगा, ठीक है, और जीता भी। फर्स्ट एनालिसिस वीडियो वेन्यू से रिलेटेड, प्रिडिक्शन से रिलेटेड मैंने डाल दिया है, ठीक है, तो वो आपको आइकन बटन पे मिल जाएगा। तो सबसे पहले आप फर्स्ट वीडियो को देखिए, फिर इस वीडियो को आप लोगों को देखना है, क्योंकि अगर एक में ही बना देता तो बहुत लंबा वीडियो हो जाता, आपको कुछ भी समझ में नहीं आता, ठीक है। और वहाँ पर मैंने बेन स्टोक्स का प्रिडिक्शन दिया था कि एक से दो विकेट निकालेगा, तो माइक हसी ने बोला था कि ये बॉलिंग नहीं करवाएगा, ठीक है। बाकी जो भी अपडेट होगा फाइनल टॉस के बाद में वो आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। तो टेलीग्राम चैनल से कैसे जुड़ना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाओगे, टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन हो सकते हो, या फर्स्ट कमेंट सेक्शन में टॉप पर पिन किया मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का लिंक, वहां से आप ज्वाइन हो सकते हो, ठीक है। देखो इस वीडियो के अंदर आप लोगों को मैं बताऊंगा सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स, ठीक है, कौन से प्लेयर का क्या रिकॉर्ड है, क्या रोल है, कौन खेलेगा कौन नहीं खेलेगा, कौन बाहर हुआ है, किसको स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन देना है, किसको मेगा ग्रांड लीग में देना है, क्या टीम बनाना है, सब कुछ आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से इन डेप्थ इस वीडियो के अंदर अच्छे तरीके से मैं बताऊंगा। आपको यही बोलूंगा कि ज्यादा से ज्यादा सीखने की कोशिश करना, ना कि कॉपी पेस्ट में ध्यान देना। मैं आप लोगों को पूरे आईपीएल में अच्छा से अच्छा एनालिसिस देने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो अब हम एनालिसिस की ओर बढ़ते हैं। पिच रिपोर्ट की मैं बात करूं तो टेलीग्राम चैनल अवश्य ज्वाइन कर लेना। न्यू फ्रेश पिच यूज होगी, बैट्समैन एंड बॉलर दोनों को इक्वल हेल्प मिलेगा। पेसर्स आपके लिए, मतलब पेसर्स को यहाँ पर अच्छा मदद मिलता है इस वेन्यू पर, और जो गेंदबाज बाउंस और स्विंग करवाता है वो भी आपके लिए मस्ट पिक रहने वाले हैं मोटेरा स्टेडियम में, ठीक है। मोहम्मद शमी और दीपक चाहर दोनों ही गेंदबाज न्यू बॉल स्पेशलिस्ट हैं, ठीक है, ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखना है। और राजवर्धन हंगरगेकर यदि खेलते हैं ना तो आपको अपनी ड्रीम टीम में इनको डेफिनेटली पिक करना है, ठीक है। ये अपना डिफरेंशियल पिक रहेगा इस मैच के अंदर, ठीक है। क्यों आपको आगे बताऊंगा। एवरेज स्कोर 160 से 170 के बीच यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की दोस्तों बात कर लेते हैं। दोनों साइड से आप एक एक ओपनर को ड्रॉप कर सकते हो। क्यों? क्योंकि वो आपको मैंने फर्स्ट वीडियो के अंदर बताया क्यों मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूं, ठीक है। एक ओपनर के साथ आप मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन पिक कीजिए, ठीक है। पेसर्स के सामने आप एक से दो क्वालिटी स्पिनर भी अपनी टीम में रखिए, ठीक है। टीम न्यूज की बात करते हैं, तिक्साना और, और एम पथिराना ना ये अवेलेबल नहीं है। मुकेश चौधरी रूल आउट 2023 के आईपीएल से, डेविड मिलर भी अवेलेबल नहीं है, ठीक है। प्लेइंग इलेवन की दोस्तों बात कर लेते हैं तो सीएसके की प्लेइंग इलेवन आपके सामने है। गायकवाड़ कौन भी ओपनिंग करेंगे, बेन स्टोक्स नंबर चार पे, नंबर तीन पे, रायडू नंबर चार पे, ठीक है। यहाँ से ऊपर नीचे हो सकता है, अली हो गए, और जडेजा। प्रीटोरियस की हम बात कर लेते हैं, धोनी बहुत नीचे बैटिंग करने आ रहे हैं, दीपक चार, राजवर्धन, ठीक है, तुषार देशपांडे हो गए। गुजरात टाइटंस की मैं दोस्तों बात कर लेता हूँ, यहाँ पर Gill, Saha, Williamson, Hardik Pandya, Matthew Wade, Tewatia game changer player है, कब जरूर इनका रोल आएगा, पर हर मैच में भी आप लोगों को इनको पिक नहीं कर, करना है। Rashid Khan, Alzarri Joseph, R Sai Kishore, Mohammed Shami और शिवम मावी, ठीक है। अब देखो कंपैरिजन बात कर लेते हैं, सीएसके के ओपनर गुजरात के ओपनर से बेहतर है, ठीक है। सीएसके का मिडिल ऑर्डर अच्छा है गुजरात के मिडिल ऑर्डर से, ठीक है। सीएसके के ऑलराउंडर अच्छे हैं गुजरात के ऑलराउंडर से, ठीक है। गुजरात के बॉलर अच्छे हैं सीएसके के बॉलर्स के, ठीक है। तो ये कंपैरिजन हो गया दोनों टीमों का। विकेट कीपर सेक्शन में हम बात कर लेते हैं स्टेट्स की। डेविन कॉनवे सबसे पहले नाम आता है, रिसेंट परफॉर्मेंस जाने, हाईएस्ट स्कोर 138 किया, 36 का इनका एवरेज है, चार सौ बहत्तर रन बनाए तेरह मैचों में, ठीक है, शानदार ले में है, ठीक है। साहा की हम बात कर लेते हैं, वेन्यू स्टेट्स में जानेंगे तो पांच मैचों में तिरालीस रन बनाए, एवरेज मात्र आठ रन का इनका। मैथ्यू वेड की हम दोस्तों बात कर लेते हैं, एवरेज चौबीस का है, दस मैचों में दो सौ तिरालीस रन है, हाईएस्ट स्कोर तिरपन है इनका, ठीक है। नीचे बैटिंग करने आएंगे तो शॉर्ट लिस्ट समरी में दोस्तों बात करें, कॉनवे सेफ पिक्स रहेंगे विकेट कीपर सेक्शन में, आपको पता ही है पूरी दुनिया इनको लेके आएगी, ठीक है। मैथ्यू वेड को आप डिफरेंशियल जीएल में आप लोग ट्राई कर सकते हो, ठीक है। बैटिंग सेक्शन में स्टेट्स जानेंगे, शुभमन गिल सबसे पहला नाम आता है, वेन्यू स्टेट्स एवरेज 111 का, चार मैचों में 223 रन इन्होंने बनाए, खेलना पसंद करते हैं, पर एच टू एच में इतना खास नहीं है, दस मैचों में आप देखो कि एक सौ छियानवे रन ही बनाए, एवरेज 19 का है। ऋतुराज गायकवाड़ की दोस्तों बात कर लेते हैं, यहाँ से दो मैचों में दो सौ छियासी रन है, पचास प्लस स्कोर दो बार इन्होंने किया है। केन विलियमसन की दोस्तों बात कर लेते हैं, एच टू एच में बारह मैचों में एक सौ चार सौ सत्रह रन बनाए, एवरेज इकतालीस का, मतलब रिकॉर्ड की हम बात करें बहुत ही शानदार रिकॉर्ड है, खेलना पसंद करते हैं, ठीक है। अंबाती रायडू की दोस्तों बात करें, एवरेज बाईस का, हाईएस्ट स्कोर उनचास का, दस मैचों में दो सौ पच्चीस रन इन्होंने बनाए हैं रिसेंट परफॉर्मेंस में। तो शॉर्ट लिस्ट समरी में देखें दोस्तों, सेफ पिक्स के रूप में कौन कौन से प्लेयर आ रहे हैं, गिल, गायकवाड़ और केन विलियमसन, ठीक है। जीएल पिक्स अंबाती रायडू रहेंगे यदि नंबर चार पर बैटिंग करने आते हैं तो हमारे लिए, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन में हम जानेंगे बेन स्टोक्स के बारे में, सबसे पहला नाम आता है, ठीक है। टी ट्वेंटी टी ट्वेंटी स्टेट्स हम देखेंगे यहाँ से 2022 के, तो आठ मैचों में एक सौ तिरालीस रन है, एवरेज 25 का, हाईएस्ट स्कोर इनका बावन का, सात विकेट भी इन्होंने निकाला है। वहीं हम हार्दिक पांड्या की हम बात करें, सेकंड ऑलराउंडर, वेन्यू स्टेट्स छह मैचों में 150 रन है, एवरेज 30 का, 10 विकेट भी निकाले हैं, ठीक है, बहुत शानदार रिकॉर्ड है। और एच टू एच में भी बहुत ही अच्छा इनका परफॉर्मेंस है, यहाँ पर आप देख सकते हो बारह मैचों में एक सौ इकहत्तर रन है, आठ विकेट भी निकाले हैं।
रविंद्र जडेजा की दोस्तों बात कर लेते हैं, एक मैच खेला है, बाईस रन बनाए हैं और एक विकेट भी निकाला है एस टू एच में। मोइन अली का रिसेंट परफॉर्मेंस देखें तो इतना खास नहीं है बैटिंग से, पर दस मैचों में सात विकेट भी निकाले हैं। डिवाइन प्रेटोरियस की दोस्तों बात कर लेते हैं, आठ मैचों में नौ विकेट निकाले हैं, दो बार विकेट ले गए हैं, मतलब कहीं ना कहीं दो विकेट तो लेके जा रहे हैं, एक से दो विकेट। तो समरी में दोस्तों बात करें सेफ पिक्स के रूप में जडेजा, पांड्या, स्टोक्स सभी इनको लेके आएंगे। डिफरेंशियल आप प्रेटोरियस को ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में स्टेट्स हम जाने, मोहम्मद शमी हो गए सबसे पहले नाम, नौ मैचों में ग्यारह विकेट है, स्ट्राइक रेट इनका सत्ताईस का एस टू एच के अंदर। यश दयाल रिसेंट परफॉर्मेंस देखें, तेरह मैचों में बारह विकेट है, पांच बार तो विकेट लेस गए हैं। शिवम मावी शानदार ले में है, रिसेंट परफॉर्मेंस देखें चौदह मैचों में छब्बीस विकेट है, तीन बार विकेट लेस गए हैं, मतलब चौदह मैचों में सिर्फ तीन बार विकेट लेस गए हैं, बाकी ग्यारह मैचों में इन्होंने छब्बीस विकेट निकाले हैं। राशिद खान की हम दोस्तों बात कर लेते हैं, एस टू एच के अंदर बारह मैचों में एक सौ ग्यारह रन है और स्ट्राइक रेट इनका छब्बीस का। देखो इनको बैटिंग का मौका मिलता तो बैटिंग से भी पॉइंट बना के देता है हमें। रिसेंट परफॉर्मेंस देखें दस मैचों में सत्रह विकेट है, एक बार विकेट लेस गए हैं। आर साई किशोर की हम बात करें, recent performance Tamil Nadu premier league जो होती है वहां से इनका परफॉर्मेंस देखा ही होगा। सोलह मैचों में छत्तीस विकेट निकाले हैं, एक बार विकेट लेस गए हैं, रिसेंट की है ये, ठीक है, बहुत शानदार प्लेयर है। दीपक चाहर दस मैचों में दस विकेट निकाले हैं, चार बार विकेट लेस गए हैं। सिमरजीत सिंह की दोस्तों बात कर लेते हैं, यहाँ से 26 मैचों में 28 विकेट है, एवरेज 22 का स्ट्राइक रेट इनका 17 का है। राजवर्धन हंगरगेकर की दोस्तों बात कर लेते हैं, 12 मैचों में 26 विकेट निकाले हैं, रिसेंट परफॉर्मेंस में दो बार ही विकेट ले गए, यानी 10 मैचों में 26 विकेट, मतलब दो से तीन विकेट लेके जा रहे हैं। अलजारी जोसेफ बहुत ही शानदार गेंदबाज है वेस्ट इंडीज क्रिकेट टीम का, ठीक है, चौदह मैचों में इकतीस विकेट निकाले, अच्छी बाउंसर भी डाल लेता है, ठीक है, और एक बार विकेट ले गए। तुषार देशपांडे की दोस्तों बात कर लेते हैं, रिसेंट परफॉर्मेंस क्या शानदार है, सोलह मैचों में सत्ताईस विकेट है, तीन बार विकेट लेस गए ओनली। शॉर्टली समरी में देखें दोस्तों, सेफ पिक्स में रूप में मोहम्मद शमी हो गए, दीपक चाहर हो गए, राशिद खान हो गए। डिफरेंशियल आप किसको ट्राई कर सकते हो अपनी टीम के अंदर, Shivam Mavi, Tushar Deshpande, Alzarri Joseph very good bowler है, ठीक है। राजवन राजवर्धन हंगरगेकर की दोस्तों बात करें, वेरी टैलेंटेड बॉलर है, यदि खेलते हैं ना तो आप लोग अपने जीएल और स्मॉल लीग की टीम में इनको जरूर पिक करें। आर साई किशोर का रिसेंट परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार है, ठीक है। टॉप प्लेयर प्रेडिक्शन के हम दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ से।
सीएसके को मैं ये मैच विन करा रहा हूँ। पहले आप मेरी बात सुनिए, मैं अपना प्रिडिक्शन दे रहा हूँ। देखो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कुछ, मतलब टीम बनाने का कुछ लॉजिक होना चाहिए मेरा, ठीक है, मतलब किसको कैप्टन वाइस कैप्टन, तो ये मेरा एक प्रिडिक्शन है, ठीक है। मतलब मैच होने से पहले आप लोगों को मैं बता रहा हूँ क्या ऐसा हो सकता है, ठीक है, मतलब फिफ्टी फिफ्टी, ठीक है। हार्दिक पांड्या का मैं स्कोर मान के चल रहा हूँ पच्चीस से तीस रन एक विकेट। मोहम्मद शमी दो विकेट निकालेंगे इस मैच में, ठीक है, मेरा प्रेडिक्शन है। केन विलियमसन को मैं फ्लॉप कर रहा हूं इस मैच के अंदर। शुभमन गिल के कुछ स्कोर मान रहा हूं मैं, ठीक है। दीपक चाहर के दो विकेट मान के चल रहा हूं। यदि राजवर्धन हंगरगेकर खेलते हैं ना तो इनको आपको डेफिनेटली अपनी टीम में पिक करना है, ठीक है। टॉप सीवीसी की स्मॉल लीग में बात करें, सेफ के रूप में हम बात करेंगे हार्दिक पांड्या, बेन स्टोक्स, पूरी दुनिया इनको बना के आएगी, ठीक है। अब डिफरेंशियल आप क्या कर सकते हो, एम शमी, ठीक है, ड्वाइन प्रेटोरियस यदि चार ओवर कंप्लीट डालते हैं तो इनको बनाइए, ठीक है। जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन आपको किसको देना है, शुभमन गिल को और राजवर्धन हंगरगेकर को आप लोग बना सकते हो। ये था मेरा एनालिसिस, आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। देखो दोस्तों, आप लोग कमेंट करके मुझे ये जरूर बताना कि मुझे अपने इस कंटेंट में और क्या-क्या चेंज करना चाहिए, क्या आपको ये कंटेंट अच्छा लगता है या नहीं लगता है, क्या मुझे चेंजेस करने चाहिए, तो आप लोग ये जरूर बताएं आपको क्या मतलब किस तरह से मैं और एक्सप्लेन करूं, ठीक है। मुझे जहां तक लगता है ये मेरी ओर से बेस्ट से बेस्ट है। यहाँ तक अगर आप लोग वीडियो कंप्लीट देखे हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना, अगर अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए जो फैंटेसी खेलता है, ठीक है। और मैं आप लोगों को यही बोलूँगा कि इस आईपीएल में ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की कोशिश करना, ठीक है। ज़रूरी नहीं है दो तीन मैच हारोगे, और ऐसा भी हो सकता है कि दस बारह मैच कंटिन्यू जीत भी सकते हो अगर नसीब अच्छा है तो, ठीक है। तो मिलते हैं इसी के साथ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।